ओम शान्ती आज 5 आउगस्ट 2023 है प्यारे बाबर ने हम बच्चों को कहा कि अगर हमें सदा हर्शित रहना है तो हमें दो बातों में निश्चे पक्का गरना होगा पहला हम किसके बने हैं स्वयम भगवान के हम बन गए हैं और दूसरा हमारा ये दैवी कुल सबसे उंचा सबसे श्रेश्ट है प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को वर्दान दिया अपनी शुब और शक्तिशाली भावनाओं द्वारा विश्व परिवर्तन करने वाले विश्व कल्यानकारी भव बाबा ने हमें विश्व कल्यानकारी भव का वर्दान दिया है विश्व को परिवर्तन करने वाले, ट्रांसफॉर्म करने वाले जब हम विश्व को परिवर्तित करना चाते हैं तो इसके लिए धन की आवश्शक्ता नहीं ऐसा भी नहीं कि हमारा शरीर बहुत ही तंदरुस्त हो या सारे विश्व में हम ब्रमन करें सेवा करें तब ही हम प्रकृती और समस्त विश्व को परिवर्तित कर सकेंगे लेकिन अगर हम विश्व कल्यानकारी बनना चाहते हैं तो हमें केवल अपनी शुब भावना और शुब कामना को निरंतर बनाना होगा हमारी हर एक आत्मा के प्रति यही शुब भावना है यही शुब कामना है कि ये आत्मा भी सत्य को पहचाने उसे भी बाबा का सत्य परिचे मिले वो भी अपने श्रेष्ट भागे को जागरित कर ले और हमारी श्रेष्ट भावना, श्रेष्ट कामना आत्माओं को ही नहीं लेकिन प्रकृति को भी परिवर्तित कर देंगी जब हम दुनिया को देखते हैं तो ऐसा सोच सकते हैं कि शायद मेरी शुब भावना काम नहीं कर देए क्योंकि दुनिया अभी बदल रही है, पूरी तरह बदली नहीं है लेकिन बाबा ने हमें याद दिलाया कि हम श्रेष्ट प्रामना आत्माओं को प्रत्यक्ष फल का वर्दान है अर्थार्द जो भी हमारे संबन संपर्क में आता है या आएगा उसे तुरंत ही उसी समय ही स्नेह का शान्ती का शक्ती का महसूसता होगी और इसी के द्वारा उनके अंदर परिवर्तन भी आता है तो आज हम इस बात पर अपना अटेंशन दे कि हम विश्व को परिवर्तित करने वाले विश्व कर लियानकारी है तो सदा मेरी भावना शुब भावना और श्रेष्ट कामना संपन हम अपने आप को ये चेकिंग कर करते रहें और अपनी भावनाओं को श्रेष्ट बनाते रहें ओम शान्ति